समस्कार दोस्तों, आव सिखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम के कार्डिगन के लिए ये खुबसूरत सा डेजाइन लाएं है इसे बनाना बहुत ही आसान है और बनने के बाद देखी कितना खुबसूरत दिखाई देता है इसे बनाने के लिए पंद्रा के मल्टिपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्टर दस लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है और बनाने में बहुत ही अच्छा देखे सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा पीछे से भी देखे कितना खुबसूरत है तो फ्रेंच चलिए हम डिजाइन बनाते हैं मैं डिजाइन इसी के उपर बना रहे हूँ आप इसे पहली लाइन समझे डिजाइन का पहला लाइन और सामने से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अगला फंदा उल्टा नेक्स्ट सीधा फिर उल्टा फिर सीधा यानि बार्डर की तरह एक फंदा सीधा बनेंगे और एक फंदा उल्टा इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे सेकंड रो और रांग साइड जो फंदा उल्टा दिखाय दे रहा है उसे उल्टा और जो फंदा सीधा दिखाय दे रहा है उसे सीधा बनेंगे यानि एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा बार्डर की तरह तीसरे लाइन और चौथी लाइन में भी जहां सीधा दिखाई दे रहा है वहां सीधा और जहां उल्टा दिखाई दे रहा है वहां उल्टा बुनते जाएंगे यानि चार लाइन हमें बार्डर की तरह बनाना है देखिए फ्रेंट्स एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनते हुए चार लाइन कम्प्लेट कर लिया गया है और अब ये डिजाइन का पांचवा लाइन है और सामने से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अगले दो फंदे को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बनाएंगे दो का एक कर लिया नेक्स्ट दो फंदे को एक साथ लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे, दो फंदे को लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे देखिए हमने छे फंदे को तीन फंदा कर लिया है, दो का एक लेते हुए छे फंदे को तीन फंदा बना लिया है और अब हम उन अपनी तरफ ही रखे रहेंगे अगला फंदा सीधा यानि जाली देते हुए सीधा इस तरह हमें छे फंदा बुनना है ये एक हो गया उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए सीधा दो उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए सीधा तीन उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए सीधा चार उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए सीधा पाँच उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए सीधा छे यानि हमने छे फंदा सीधा बुना और प्रतिक फंदे के पहले जाली दिया यानि यहां पर 6 से 12 फंदे हो गया फिर उन अपनी और करेंगे और दो फंदे को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे फिर दो फंदे को लेंगे एक उल्टा फंदा बना लेंगे फिर अगले दो फंदे को लेंगे एक उल्टा फंदा बना लेंगे तीन हुआ फिर दो फंदे को लेंगे एक उल्टा फंदा फिर दो फंदे को लेंगे एक उल्टा फंदा नेक्स्ट दो फंदे को लेंगे और एक सास लेते हुए 6 फंदा बनाया है यानि 12 फंदे से 6 फंदा हो गया यहां पर हमने 6 फंदे से 12 फंदा किया था और यहां पर 12 फंदे से 6 फंदा कर गया यानि हमारे पास जितने फंदे थे वापस उतने फंदे हो गया फिर अब हम 6 फंदे को प्रतेक फंदे के आगे जाले देत लेते हुए सीधा बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे फंदे में हमने प्रित्यक फंदे के आगे जाली दिया हुआ है, फिर उन अपनी और करेंगे, और दो-दो फंदे को एक साथ लेते हुए, उल्टा फंदा बनाते जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और फिर यहां चार फंदा बचा है, तो अंतिम फंदा एज स्टीच है, यानि इन तीन फंदों के पहले हमें जाली देना है, तो उन अपनी और ही रखे रहेंगे, और तीन फंदा जाली देते हुए, तीनों फंदों के आगे जाली देते हुए, सीध और लास्ट फंदा सीधा और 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 रांग साइट सब भी फंदे उल्टे बना लिए जाएंगे सेवन्थ रो और फ्रंट साइट सेवन्थ रो फिफ्थ रो की तरह ही हो जाएगा यानि पहला फंदा स्लिप कर लेंगे उन अपनी ओर करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे अगले दो फंदे को एक साथ लेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर अगले दो फंदे को एक साथ लेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे यहां पर हमने छे फंदे को तीन फंदा कर लिया फिर नेक्स तीन उन अपनी और करेंगे चोथा फंधा उन अपनी और करेंगे जाले देते हुए पांच उन अपनी और करेंगे जाले देते हुए सीधा 6 यहां पर हमने 6 फंदे से 12 फंदे कर लिया फिर अगले 12 फंदे को हम दो-दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाले उल्टा बनाते जाएंगे यानि दो का एक कर लिया अगला दो फंदा एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे अगला दो फंदा एक साथ लेंगे एक उल्टा बना देंगे तीन अगला दो फंदा एक साथ लेंगे एक उल्टा उल्टा बना देंगे चार अगला एक दो फंदा लेंगे एक उल्टा फंदा बना देंगे पाँच और अगले दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक कर लेंगे उल्टा बनाते हुए छे यहाँ पे हमने बारा फंदे से छे फंदे कर लिया इसी तरह करते हुए छे फंदे से बारा फंदा और बारा फ एट रो और रॉंग साइट सभी फंदे उल्टे बना लिये जाएंगे नाइन्थ रो और फ्रंट साइट नाइन्थ रो भी फिफ्थ रो और सेवन्थ रो की तरह ही बना जाएगा यानि पहला फंदा स्लिप किया जाएगा उन अपनी और किया दो फंदे को एक साथ लिया एक उल्टा फंदा नेक्स दो फंदे को एक साथ लिया एक उल्टा फंदा और नेक्स दो फंडा को एक साथ लिया, एक उल्टा फंडा, यानि, छे फंडे को तीन फंडा कर दिया, फिर नेक्स छे फंडा लेंगे और प्रतिक फंडे के आगे जाली देते हुए, सीधा बनाते जाएंगे यानि, छे से वापस हमें इसे बारह कर लेना है और अगले 12 फंदे को एक साथ लेंगे, दो-दो फंदे को एक साथ लेते हुए हम 6 फंदा बना लेंगे इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे 10th row और रॉंग साइट सब भी फंदे उल्टे बना लिये जाएंगे 11th row और फ्रंट साइट यहां से पहला लाइन फिर से शुरू हो जाएगा यानि पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, अगला फंदा उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा इस तरह चार लाइन हमें बनाना है यानि पहले से चौथा लाइन तक हमें फिर से रिपीट करना है 11th, 12th, 13th और 14th चार लाइन हमें एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा यानि जहां जो दिखाई दे रहा है वहाँ वैसे ही बनाना है देखिए फ्रेंड्स चार लाइन का बार्डर बना लिया गया है फिर अब 15th रो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे यानि यहां से पाचवा लाइन फिर से शुरू हो जा रहा है फिर नेक्स छे फंदा जाली देते हुए सीधा देखे फ्रेंट्स दस लाइन का यह रिपीटिड डिजाइन है और इन्हीं दस लाइनों को दोहराते रहने से डिजाइन अपने आप बनता चला जाएगा सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा देखिए पीछे से भी ये कितना खुबसूरत दिखाई दे रहा है तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में डाले इसे लाइक केजिए चैनल को सब्सक्राइब केजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेयर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद